मुझा जाए अहम्दाबाद गुझरात का एक पिता अपने कोरोना पीड़ित बेटे का बत्रा अस्पताल में इलाज करा रहे हैं। उनका बेटा वेंटी लेटर पर है। 20 माई को वो अस्पताल से होटल जा रहे थे। रास्ते में बदमाशों ने उनकी कार का तायर पंचर होने की बात कहकर पैसे वो अन्य सामान उड़ा लिया। साकेत हाना पुलिस ने दो बदमाशों को गिरफतार कर लिया है। बदमाशों के कबजे से लूटे गए मोबाइल फोन, 14,000 रुपे, ATM कार्ड, आधार कार्ड वर वार्दात में इस्तेमाल की गई कार बरामत कर ली है। पकड़े गए एक बदमाश के खिलाफ में 30 अप्राधिक मामले दर्ज है। दक्षिन जिला पुलिस अधिकारियों के अनुसार अहमदाबाद, गुजरात निवासी रवी श्रीवास्तफ बेटी प्रिया के साथ साकेट स्थित होटल शेरेटन में ठहरे हुए है। उनका बेटा अतुल कॉवेट होने के कारण बत्रा अस्पताल में भरती है और वेंटीलेटर पर है। वो 20 माई को बेटी के साथ हॉन्डा सिटी कार से अस्पताल से होटल जा रहे थे। रात करीद पॉने 10 बजे जब वो दीपसार कॉलेज के पास पहुँचे तो बाइक पर दो युवक आए। युवकों ने रवी श्रीवास्तफ से कार को रुपवा कर कहा कि उनकी कार का एक टायर पंचर हो गया है। रवी श्रीवास्तफ ने जैसे ही कार रोकी बदमाश कार में रखा बैग लेकर फरार हो गए। रैंग में दो मोबाइल फोन, ATM कार्ट, आधार कार्ट और 90,000 रुपए थे। रवी ने अगले दिन इसकी शिकायत पुलिस में की। मामला दर्ज कर साके थाना ध्यक्ष अनिल मलिक की देखरेख में एसाई दिनेश कुंडू वपी एसाई जोगिंद की टीम ने जाज शुरू की। जाज के बाद थाना ध्यक्ष अनिल मलिक की टीम ने मदनगीर निवासी सूरज उर्फ माइकल उम्र 26 वर्ष और रोहित को गिरफतार कर लिया। सूरज के खिलाफ 29 अप्राधिक मामले दर्ज हैं और वो 15 अप्रेल को ही जेल से बाहर आया था। रोहित 12 माइक को जेल से बाहर आया था। संसनी ओफ इंडिया नेटवर्ग